C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 2 की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
पृष्ठ सड़सठ, पाठ सोलह, मिलकर पढ़िए, शीर्षक मूली। नाना जी ने बगीचे में मूली बोई। मूली से नाना जी बोले, उगो उगो मूली, मज़बूत बनो और लंबी हो। उग आई मोटी और लंबी मूली। नाना जी गए उसे निकालने। खींचते रहे, अपना पूरा ज़ोर लगाया, मगर मूली को बाहर न ला पाए। तो फिर नानी को आवाज़ लगाई। नानी ने थामा नाना को, नाना ने थामा मूली को, दोनों ने पूरा ज़ोर लगाया, मगर मूली को दोनों निकाल न पाए। इस पृष्ठ पर तीन चित्र बनाए गए हैं। पहला चित्र दाईं ओर ऊपर बनाया गया है, जिसमें नाना जी मूली बोने के बाद उसे प्रसन्न मुद्रा में देख रहे हैं। दूसरा चित्र पृष्ठ के बीच में बाईं ओर बनाया गया है, जिसमें नाना जी मूली को खींचते हुए नज़र आ रहे हैं। तीसरा चित्र पृष्ठ के दाईं ओर नीचे बनाया गया है, जिसमें नानी ने नाना की कमर कस के पकड़ रखी है और नाना ने मूली को पकड़ रखा है और वो दोनों मिलकर मूली को खींचते हुए दिखाए गए हैं। पृष्ठ अड़सठ। तभी नानी ने नातिन को बुलाया। नातिन ने थामा नानी को, नानी ने थामा नाना को, नाना ने थामा मूली को, सबने मिलकर खींचा, मिलकर पूरा ज़ोर लगाया, मगर मूली को निकाल ना पाए। तब नातिन ने अपने कुत्ते को बुलाया। कुत्ते ने नातिन को थामा, नातिन ने नानी को थामा, नानी ने नाना को थामा, नाना ने मूली को थामा, सभी ने मिलकर ज़ोर लगाया। आखिर मिलकर सबने मूली को बाहर निकाल ही डाला। लेखिका स्नेहलता शुक्ला। इस पृष्ठ पर दो चित्र बनाए गए हैं। पहला चित्र पृष्ठ पर ऊपर है, जिसमें नातिन नानी को पकड़कर खींच रही है और नानी नाना को पकड़कर खींच रहे हैं और नाना ने मूली को पकड़ा हुआ है और ये तीनों मिलके मूली को पकड़कर बाहर खींचने की चेष्टा कर रहे हैं।
दूसरा चित्र इस पृष्ठ पे नीचे बनाया गया है, जिसमें नातिन के कुत्ते ने नातिन को थामा है, नातिन ने नानी को पकड़ लिया है और नानी ने नाना की कमर को कस के पकड़ा है और नाना ने मूली को पकड़ा है और ये चारों मिलके मूली को बाहर निकालने में सफल हो गए। पृष्ठ उनहत्तर।
बातचीत के लिए। एक, मूली इतनी बड़ी कैसे हुई होगी? दो, नाना जी इतनी बड़ी मूली का क्या करेंगे? तीन, मूली से क्या-क्या बनता है? चार, मूली से बनी कौन सी चीज़ आपको पसंद है? शब्दों का खेल। कहानी के इस वाक्य को पढ़िए। कुत्ते ने नातिन को थामा, नातिन ने नानी को थामा, नानी ने नाना को थामा, नाना ने मूली को थामा। सभी ने मिलकर ज़ोर लगाया। थामा शब्द का क्या अर्थ हो सकता है? जरा सोचिए। इस शब्द से कुछ वाक्य बनाकर अपनी कॉपी में लिखिए। सोचिए और बताइए। एक, नाना जी ने सभी गाँव वालों को दावत पर बुलाया है। मूली के गर्मा-गर्म पराठे और ठंडी-ठंडी लस्सी बनाने के लिए किन वस्तुओं की आवश्यकता होगी? बाईं ओर लिखा है, मूली के गर्मा-गर्म पराठे बनाने के लिए, और इस शीर्षक के नीचे रिक्त स्थान दिया गया है, जहाँ पर आपको मूली के पराठे बनाने की सामग्री लिखनी है। और दाईं ओर का शीर्षक है ठंडी ठंडी लस्सी बनाने के लिए। इसके नीचे दिए गए रिक्त स्थान में आपको लिखना है ठंडी लस्सी बनाने के सारे सामग्रियों के नाम। इसके नीचे दिए गए रिक्त स्थानों में लिखिए ठंडी लस्सी बनाने की सामग्री का नाम। दो, दावत के बाद नाना जी और नानी जी रसोई की सफ़ाई कैसे करेंगे? बताइए।
सारंगी, वाचन स्वर बाबला कोचर और ममता मलकानी, तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.